आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा google cloud print के बारे में कि ये क्या होता है, इसे कैसे यूज करते हैं और इसका क्या उपयोग है। तो चलिए शुरू करते हैं। google cloud print की मदद से आप दुनिया में कहीं भी बैठे अपने घर या ऑफिस के printer को आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा इसके और भी कई उपयोग है। यदि आपका कोई फ्रेंड आपके घर या ऑफिस के printer में print देना चाहता है तो वह google cloud print की मदद से आसानी से यह काम कर सकता है। इसके अलावा यदि आपका printer सिर्फ एक ही pc से कनेक्टेड है और आपके पास बहुत सारे pc हैं और आप चाहते हैं उसी printer से print करना, तो ये काम आप google cloud print की मदद से आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए अब सीख लेते हैं google cloud print को कैसे use करते हैं। इसके लिए आपको गूगल crome में जाना होगा। यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर नीचे नीचे सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये गूगल की सेटिंग्स खुल गई हैं। हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर एक एडवांस का ऑप्शन है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। हम फिर से स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर एक printing का ऑप्शन आ रहा है। इसके नीचे google cloud print का ऑप्शन आ रहा होगा, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैनेज cloud print डिवाइस पर क्लिक करेंगे। यदि आपका पहले से ही printer ऐड है तो यहाँ पर शो हो जाएगा और यदि आप printer ऐड करना चाहते हैं तो हम ऐड printer पर क्लिक करेंगे। आपको गूगल ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। हमने पहले से ही लॉगिन किया हुआ है तो हम डायरेक्ट इस पेज पर आ चुके हैं। जैसे ही आप ऐड printer पर क्लिक करते हैं, आपके pc से जितने भी printer कनेक्टेड है वो यहाँ पर शो होने लग जाएंगे। आपका जो भी printer है आप उसे कनेक्ट कर लीजिए। हमारे ये दोनों printer है, हम इन्हें कनेक्ट कर लेते हैं और बाकी सबको इनेबल कर देते हैं। Automatically register new printer I connect to पर यदि आप क्लिक करेंगे तो कभी भी आप नया printer जोड़ेंगे तो वह google cloud printer से डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। अब हम ऐड printer पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम ऐड printer पर क्लिक करते हैं, हमारा printer google cloud print से कनेक्ट हो गया है। यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है मैनेज your printer का, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप मैनेज printer पर क्लिक करेंगे, आपके pc से जितने printer कनेक्टेड हैं वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। यदि आपके printer यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं तो आप रिफ्रेश पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही रिफ्रेश पर क्लिक करेंगे आपके printer यहाँ पर शो हो जाएंगे। अब यदि आप इस printer को शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम पहले क्लिक करेंगे और यहाँ पर शेयर पर क्लिक करेंगे। शेयर पर क्लिक करते ही यहाँ नीचे नीचे इनवाइट पीपल का एक ऑप्शन आ रहा है, हम जिस किसी भी इंसान को अपना printer शेयर करना चाहते हैं उसकी ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देंगे। हम यहाँ पर एक ईमेल आईडी डाल देते हैं। हमने यहाँ पर ईमेल आईडी डाल दी है। अब हम शेयर पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम शेयर पर क्लिक करते हैं, इस ईमेल आईडी पर एक मैसेज गया होगा। तो चलिए हम उस ईमेल आईडी पर लॉगिन करके बताते हैं जिस ईमेल आईडी पे ये मैसेज गया है। तो ये वो ईमेल आईडी है जिस पर google cloud print की तरफ से एक मैसेज आया है। हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऐड printer का एक ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही हम ऐड printer पर क्लिक करेंगे, आपका फ्रेंड आपके printer को आसानी से एक्सेस कर सकता है। अब आप my computer में से यदि print देना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। हम यहाँ पर print पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपलोड फाइल टू print पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर select a file from my computer पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप अपनी जिधर भी आपकी फाइल रखी है उसे चुन लेंगे। हम यहाँ पर एक अब हमारी फाइल चुन लेते हैं, इसे ओपन करेंगे। जैसे ही हम ओपन पर क्लिक करेंगे, ये printer चुनने को कहेगा। हम यहाँ पर हमारा printer चुन लेते हैं। आपके सामने printer की कुछ सेटिंग आ जाएगी। यदि आप कलर रखना चाहते हैं तो कलर रख सकते हैं। कॉपीज आप बढ़ा, घटाना बढ़ाना चाहते हैं तो घटा बढ़ा सकते हैं। और आप यहाँ पर पेपर साइज है, जैसा भी आप पेपर साइज रखना चाहते हैं वैसा रख सकते हैं। और जैसे ही आप print पर क्लिक करेंगे आपका डॉक्यूमेंट print हो जाएगा। अब यदि आप कोई भी डॉक्यूमेंट डायरेक्ट print करना चाहते हैं, जैसे कि हमारा ये वाला डॉक्यूमेंट है, हम यहाँ पर कंट्रोल पी दबाएंगे। अब हम हमारा printer चुनेंगे, लेकिन यहाँ पर हमारा printer डायरेक्ट नहीं आ रहा है। इसके लिए हम एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे। हम इसे कट कर देते हैं। हम यहाँ पर crome ब्राउज़र में फिर से जाएंगे। यहाँ पर print का एक ऑप्शन आ रहा है, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अदर वे टू print पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा होगा Google cloud printer for window, और इसके बगल में एक ऑप्शन आ रहा है google cloud print window driver. हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक डाउनलोड google cloud printer का एक ऑप्शन आ रहा है। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम एक्सेप्ट पर क्लिक करते हैं, ये डाउनलोड हो गया है। हम इसे ओपन करेंगे। हम इसे यहाँ पर रन करेंगे। यहाँ पर परमिशन देंगे, येस करेंगे। यहाँ पर हम इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है। हम इसे क्लोज करते हैं। अब फिर से डॉक्यूमेंट ओपन करेंगे। यहाँ पर कंट्रोल पी से print देंगे। ये देखिए यहाँ पर google cloud print का एक ऑप्शन आ गया है। अब हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम print पर क्लिक करते हैं हमारा डॉक्यूमेंट print हो जाएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।